नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है राच्टीप और स्वागत है आपका मेरे यूटूब चैनल टैक नेटवक्स में जैसे कि मेरे पास काफे दिन से रिक्वेस्ट आ रही थी कि हम दो या दो से ज्यादा राउटर्स को एक ही नेटवक में किस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं तो आज मैं इसी वीडियो पर डिसकस करने वाला हूँ तो चलो हम आगे बढ़ते हैं इस वीडियो की तरफ मैं आपको कुछ बता देता हूँ अभी आज का जो मेरे नेटवक रहेगा मैंने प्लान कर लिया है जो मेरा राउटर जो मेन राउटर है जिस पे इंटरनेट चल रहा है उसका IP एड्रस रहेगा 192.168.1.1 और उससे जो मैं पहला राउटर कनेट करने वाला हूँ राउटर 1 उसको मैं स्टाटिक IP इस तरह से देने वाला हूँ 192.168.1.10 और जो मेरा राउटर रहेगा उसका IP रहेगा 192.168.2.1 इसके लावा जो मेरा दूसरा राउटर रहेगा उस राउटर का IP रहेगा 192.168.1.3 और उसके लिए कुछ एक स्ट्राटिक IP रहेगी जो मैंने आप ऊपर डिफाइन कर दी है चलो हम अपने नेटवक की तरफ बढ़ते हैं तो जो मेरा प्राउटर है उस राउटर पर मेरा नेट चल रहा है तो इसलिए मैं पहले राउटर 1 अपने नेटवक के साथ कनेट करता हूँ जैसे कि मैंने डाइग्राम में बताया आपको आप राइट अंड साइट पर देख पा रहे होंगे यहां पर मेरा लैन कनेट हो चुका है एक बार मैं क्रॉस चक कर लेता हूँ हाँ यह मेरा लोकल एरा कनेक्शन कनेक्ट हो चुका है मैं चक कर लूँगा इसमें कोई भी आईपी अडर्स नहीं होना चाहिए और यहां पर कोई भी आईपी अडर्स नहीं है तो मेरा प्रामरी सोर्स रहेगा जो मेरा राउटर 1 मैंने अभी कनेक्ट किया है उसका आईप config इससे मेरे को जो router मैंने अभी connect किया है उस router का IP address पता चल जाएगा तो देखिए दोस्तों जो मैंने router अभी connect किया है router 1 उसका IP है 192.168.0.1 जबकि हमको उसको करना है 192.168.2.1 तो मैं browser open कर लेता हूँ जो मेरा router अभी connected है उसका default IP में इंटर करता हूँ यहां पर मैं username और password इंटर करूँगा देखिए मेरे router open हो चुका है as per जो वीडियो मैंने यह picture show कर रखी है यहां पर मेरे router 1 का जो IP रहेगा वो रहेगा 2.1 तो सबसे पहले हम अपने router का IP चेंज करते हैं हम जाते हैं DHCP और address reservation यह हमको जाना है network में network में mac land port में हम जाएंगे यहां पर हम IP चेंज कर लेंगे जो हमने यहां पर अपना set कर रहा है router 1 के लिए 2.1 तो यहां पर मैं अपना IP कर लेता हूं 2.1 इस पर मैं एक पूरी वीडियो स्रीज बना चुका हूं वह वीडियो स्रीज अब देख सकते हैं यहां देखिए दोस्तों मैं अपना router का आइप्बी चेंज कर रहा हूं मैं लगा द네ता हूं कि जो मिरा प्रेवीयस आउप्य था क्या वह चेंज हुआ यह नहीं हुआ यह मेरा करण्ट आया बीडर स्करी टाइम आवट आ रहा है और यह मेरा एक नया आफी आडर्रस रहेगा तो जैसी मेरा नया IP address चल जाएगा तो पुराना बंद हो जाएगा अब ये दोनों बंद है क्योंकि मेरा router reboot हो रहा है जैसी मेरा नया IP address चलेगा तो पुराना वाले का time out continue start हो जाएगा यह 192.168.2.1 मैंने IP डाला यहां पर यूजर नेम डाल दिया मैंने router का और password इंटर कर दिया ठीके दोस्तों as per picture हम पहला process कर चुके है router 1 को 2.1 का router IP assign कर चुके है अभी हमनो router पर इंटरनेट चलाना है तो हमारा process रहेगा जो router का IP है उसको static IP में configure करना है और कुछ इस तरह से IP देनी है 192.168.1.10 तो मैं इसको assign कर लेता हूं मैं इसकी network setting में जाता हूं when setting में जाने के बाद मेरेको इसको static mode पर configure करना है और मेरा यहां पर IP address रहेगा 192.168. यहां पर मैंने mention किया picture में 1.10 रहेगा दोस्तों 1.10 और subnet mask जैसे मैंने picture में define किया था 255.255.255.0 यह मेरा subnet mask है और यह मेरा इसका gateway रहेगा जैसी मैं इंटर करता हूं DNS आपकी choice है आप रख भी सकते हैं नहीं भी रख सकते हैं router आटोमेटिक ले ले लेता है तो currently मैं global DNS इसमें entry कर देता हूं देखे दोस्तों यह router में सेटिंग कर चुका हूं एक बार picture one में देख लेते हैं router one को मेरे को static IP पर configure करना था यह मैं कर चुका हूं यह static IP की सकोर्डिंग रखी मैंने जो मेरा primary router है वहां से मैंने देख लिया कौन-कौन से IP address free है जो मेरा main router है उससे मैं चक कर लूँगा उसके बिहाब पर एक IP मैं router one के लिए select करता हूं जो मैंने 10 किया है यह router उनकी configuration कर चुका हूं अभी मैं क्या करता हूं दोस्तों जो यह WAN port है router one का वो मेरा main जो router है उसके land port से connect कर लेता हूं दोस्तों मैंने इसको WAN port से connect कर दिया है कुछ time लेगा तो इसकी activity चल रही है यह अभी अपना time ले रहा है connect करेगा आज उससे हमको confirm होगा कि क्या हम connect कर पा रहे हैं अपने आपको यह नहीं कर पा रहे हैं यहां मैं एक बार चक कर लेता हूं क्या इसका पिंग आने स्टार्ट हुआ देखिए दोस्तों यहां पर Google का पिंग आने स्टार्ट हो चुका है एक-पिं मेरा पहला primary router है जो route 1 है उसका Net चल चुका है और यह बिलकुल मैं नेट अक्सेस कर पा रहा हूं यह मेरा Google पिंग भी आ रहा है और यह मैं Router का पिंग आ रहा है तो दूस्तों पहला router मेरा configure हो चुका है मेरा जुसरी राउटर है, मेरा जो Primary Router इसके दूसरे Landport से मेरे को connect करना है तो चलिए दोस्तों, मैं अपने laptop को दूसरी router से connect कर लेता हूँ तो दोस्तों, मैंने अपने जो दूसरा router है, मेरा router2, उसको मैंने अपने laptop से connect कर लिया है, उसको भी हम router 1 की तरह configure करेंगे तो मेरा पहला primary motive रहेगा कि जो मेरा router है अभी मैंने connect किया है उसका IP address क्या है मैं check पर चक कर लेता हूँ command window में जाना है यहाँ पर IP config लिखना है हमको जैसे मैं यह लिखता हूँ यहाँ पर मेरे को देखना है कि इस router का gateway क्या है तो जो यह मेरा router है उसका gateway 0.1 है जो कि मेरे को change करके 3.1 करना है तो मैं यहाँ पर router को login कर लेता हूँ 192.168.0.1 जैसी मैं अपने router को login करता हूँ मेरा router login हो चुका है यहाँ पर मैं router का पहले तो IP change करके as per जो router में मैंने mention किया था 192.168.0.1 router का IP change करूँगा आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर मैंने router का IP 3.1 लिया हुआ है तो अभी एक पर चक कर लेते हैं क्या मेरा 3.1 router का IP आना स्टार्ट हुआ पिंग आना स्टार्ट हुआ है या नहीं अभी तक कोई पिंग नहीं आ रहा है मेरे router का और 0.1 को चक कर लेते हैं कि क्या 0.1 का पिंग आ रहा है दोस्तों अभी 0.1 का भी पिंग नहीं आ रहा है क्योंकि IP एडर्स जालने के बार router रिबूट होता है तो router अभी रिबूट की स्टेट में है चेंज हो रही है IP जैसे इसका IP अडर्स चेंज होगा तो हम आगे की इंटर कर दिया 3.1 मेरा इंटर हो चुका है एक बार मैं Google चक करता हूं दोस्तों मेरा Google नहीं चलेगा क्योंकि मैंने अभी वैंपोड यहां पर इसको स्टाटिक मोड पर करूंगा अब स्टाटिक मोड पर मेरे को आईपी क्या रखने थी जैसे मैंने यहां पर बता है 1.11 मेरा इपी रहेगा इस राउटर के लिए मैं आईपी डाल देता हूं यहां पर 192.168.1.11 सबनेट मास्क मेरा 25252525.0 रहेगा और गेटवे मेरा यह रहेगा DNS मैं open DNS डाल देता हूं और इसको सेप कर लेता हूं जैसे मैं यह सेप कर लूँगा दोस्तों मेरा next process रहेगा जो router 2 है उसको main router के LAN port से connect करना है तो चलो दोस्तों मैं इसको connect कर लेता हूं एक बात जो main router है उससे जो हमारा router 2 है उसके WAN port में ही हमको cable connect करनी है इसलिए मैंने वहाँ पर mention किया हुआ है तो आपको ध्यान देना है उस चीज को जैसी यह मैं connect करता हूं एक बार मैं चक कर लेता हूं क्या मेरा Google चलना स्टार्ट हुआ देखे दोस्तों इस तरह से मैं अपना Google चला पा रहा हूं मेरे पास Google का ping भी आ रहा है मैं एक बार cross check कर लेता हूं देखे दोस्तों तो इसी तरह से आपको क्या करना है एक router से multiple routers को किस तरह से connect कर सकते हैं यह सारी process रहेगी और कोई भी आपकी query हो तो आप मेरे को वीडिय आप मेरे वीडियो को आगे share करेंगे अपने दोस्तों से subscribe करवाएंगे और आज के लिए इतना ही thank you for watching my video